हलो दोस्तों मैं हूँ शुनाली और आज लेकर आई हूँ आपके लिए एक मूवी रिव्यू लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक जरूरी एलार्म वी ललन टॉप टीम और हमारे संपादक सौरभ दिवेदी पहुँच चुके हैं जानने क्या हाल है यूपी यही सवाल पूछा जाएगा आपको बताया जाएगा और हमारे संपादक सौरभ दिवेदी को आप लाइव देख पाएंगे उनके नए पते ललन टॉप यूपी हमारे इस नए यूट्यूब चैनल पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है जिस पर क्लिक करके आप चैनल को सब्स्क्राइब जरूर करें अब आगे बढ़ते हैं हमारे मूवी रिव्यू की ओर Marvel Cinematic Universe 2008 में आई Iron Man से शुरू हुआ और अब तक चल रहा है अब इसी उनिवोर्स की 24 वी फिल्म रिलीज हुई है Black Widow काफी डिले के बाद फिल्म 3 से नंबर को इंडिया में रिलीज की गई वो भी Disney Plus Hotstar पर शायद पहली Marvel फिल्म है जो डाइरेक्ट OTT प्लाटफॉर्म पर रिलीज की गई है हाला कि अमेरिका में फिल्म को थेटर और Disney Plus पर साथ ही रिलीज किया गया था लेकिन किसने सूचा था कि जिन Marvel फिल्मों को Martin Scorsese ने थीम पार्क राइड्स कहा था उन में से एक सीधा आपके स्क्रीन्स पर पहुँच जाएगी Natasha Romanoff यानि की Black Widow की कहानी बताती है ये फिल्म कैसी है यही जानने के लिए हमारे साथी यमन ने भी फिल्म देख डाली उन्हें फिल्म में क्या अच्छा लगा और क्या नहीं आईए जानते है सबसे पहले कहानी क्या है 2016 में आई Captain America Civil War सरायार कीजिए जहां सरकार Sokovia Accord के तहट Avengers को अपने कंट्रोल मिलाने की कोशिश करती है Captain America इन टीम ये नहीं मानते और वो सब सरकार के लिए भगोडे घोशित किये जाते है Black Widow भी Captain की टीम में ही शामिल थी Black Widow फिल्म उसी नोट से शुरू होती है सरकारी एजेंसी इस वीडो को पकड़ने की कोशिश में जुटी है उनसे बचने के लिए वो कॉंटिनेंट बदल देती है अपना प्रेजेंट बदल लेती है और खुद को अपने पास्ट के सामने खड़ा पाती है मावल की फिल्मों ने नताशा की पुरानी जिंदगी से जुड़े हिंस ड्रॉप किये जैसे 2012 की एवेंजर्स फिल्म के क्लामाक्स में नताशा और हौकाई एलियन्स की आमी के सामने खड़े होते है नताशा तब हौकाई से कहती है कि यह फिर से बुड़ा पेस जैसा है हौकाई जवाब देता है कि अब तुम और तुम्हें बुड़ा पेस काफी अलग तरीके से याद है बुड़ा पेस से नताशा का क्या कनेक्शन था? वो ब्लाक विडो देखकर पता चलेगा ब्लाक विडो देखने के बाद मैंने एवेंजर्स वाला वो सीन फिर से याद किया सबसे ची बात यह लगी कि उस सीन में नताशा के किरदार ने बुड़ा पेस का जैसा उचारण किया था ठीक वैसा ही उचारण उसने ब्लाक विडो में भी किया मदब कहीं कोई अंतर नहीं है और यही मावल की फिल्मों की डीटेलिंग है क्या ये एक ओरीजिन स्टोरी है ब्लाक विडो को किरदार की ओरीजिन स्टोरी बताकर पेश करने की कोशश की गई थी लेकिन ऐसा केस नहीं है दो गंटे तेरा मिनट के रन टाइम में फिल्म सिर्फ शुरुआती तेरा मिनट के लिए ही नताशा की पास लाइफ को क्याप्चर करने की कोशश करती है एक एक्सपरिमेंट के तहट नताशा और उसके जैसे अनेकों बच्चों को ट्रेंड किलर्स में तबदील कर दिया जाता है उनके दिमाग को कंट्रोल कर लिया जाता है नताशा अपनी इस पुरानी जिंदगी से बाहर निकल जाती है लेकिन एक रिग्रेट के साथ जो आपको फिल्म देखकर ही पता चलेगा लेकिन सबसे बुरी बात थी कि उसके इस रिग्रेट के कारण को फिल्म ने सिर्फ सतही तोर पर ही छुआ है नताशा अपनी जिस जिंदगी से भाग रही होती है भाग रही थी फिल्म उस जिंदगी में घहराई से नहीं उतरी सिर्फ डायलॉग्स के जरीए कहानी कवर करने का काम कर दिया है जो एक पॉइंट के बाद थका देता है आपको और साथ ही किरदार से उसकी emotional depth भी छीन लेता है उसे उपर उपर से दिखने वाला एक poster बना देता है अब यह कहना गलत नहीं होगा कि Black Widow ने अपने मुख्य किरदार की backstory के साथ इंसाफ नहीं किया लेकिन ऐसा नहीं है कि फिल्म की writing को सिरे सिनकार दिया जाए Marvel फिल्मों में मेरी सबसे पसंदीदा चीज है detailing जुस पर लगभग हर फिल्म में बारीकी से काम किया जाता है Black Widow में भी हुआ है एक example बताते हैं यह कहानी Captain America Civil War के बाद की चलती है जो 2016 में आई थी मान सकते हैं कि Black Widow के events भी 2016 में ही घट रहे हैं एक सीन में Natasha ड्राइव कर रही है उनकी गाडी में हर्की वॉल्यूम पर एक गाना चल रहा है सिया का चीज थ्रिल्स यह गाना 2016 में ही आया था और चार्ट बस्टर बना था गाने के जरीए कहानी में यह पॉइंट स्टाबिश कर दिया गया कि यह कब घट रही है यह पॉइंट कहानी के रिस्पेक्ट में कोई महान डिस्कावरी तो नहीं है लेकिन देखकर अच्छा लगता है जब मेकर्स अपनी ओडियोंस को ग्रांटेट नहीं लेकिए अब फिल्म की सबसे अच्छी बात क्या है फिल्म में Scarlett Johnson ने Black Widow वाला करदार रिप्राइज किया है उनके अलावा Florence Pugh, Stranger Things वाले एक David Harbour और The Mummy series वाले Rachel Weiss भी major roles में है सबी ने अच्छा काम किया मतलब स्क्रिप्ट में acting front पर कुछ out of the box करने का scope नहीं था फिर भी lead actors का का काम ठीक था फिल्म की साकास्ट उसका सबसे मजबूत पक्ष नहीं जो factor सबसे उपर उभर कर आता है वो है इसके action sequences सूपर हेरो फिल्मों में आम तोर पर भारी भरकम VFX के साथ action scenes create किया जाते हैं हम यहाँ ऐसे scenes के बात नहीं कर रहे हैं बात कर रहे हैं hand to hand combat वाले fight scenes की जोनें तरीके से choreograph किया गया था फिर चाहे वो नताशा का अपनी बहन से लड़ने वाला scene हो या फिर आगे आने वाले fight scenes सब engage रखने का काम करते हैं लेकिन काश ऐसा फिल्म की writing के लिए भी कहार जा सकता होता अगर आप hardcore Marvel fan है तो यह film जरूर देखेंगे लेकिन अगर Marvel Cinematic Universe में पहले आचुकी फिल्मों से Black Widow को compare किया जाए तो यह एक बड़ी ओसत सी फिल्म है खास तोर पर जब आप Black Panther जैसी फिल्म को देख चुके हों कहानी का सार आपको बता दिया बागी अब आपकी अपनी मर्जी देखना है कि skip करना है और हाँ Marvel के अधिक्तम फिल्मों की तरह ही यहां भी एक post credit scene है तो credit roll किये बिना ही film बन मत कर देना यह review आपके लिए लिखा हमारे साथ ही अमन्ने मेरा नाम शुनाली है आप देखते रहें दी ललन टॉप शुक्रिया